तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को करते हैं कि इसमें कहते हैं कि a uniform metal sphere of radius a and mass M is surrounded by a thin spherical shell. तो ये वाला जो मास है वो मास इसका एम है, कैपिटल एम है और radius a है और सराउंडेड बाय ये जो है वो सेल है, सेल मतलब अंदर से खाली है। तो ये कैपिटल मास और ये radius इसका फोर टाइम्स ए है। Uh, shown in figure, center of shell fall on the center of inner, center of shell fall on the surface of the inner, मतलब ये जो सेंटर, सेल का सेंटर सॉलिड के सरफेस से टच कर रहा है। तो दो पॉइंट है P one and P two and shown in figure. P one एक यहाँ पर ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है डॉट डॉट डॉट, इस लाइन से ऊपर यहाँ पर एक पॉइंट है पी वन। तो ये जो डिस्टेंस है ये कर रहे हैं, ये डिस्टेंस बेसिकली कुछ नहीं है, ये ए है और यहीं से यहाँ पर एक पॉइंट है पी टू, तो ये भी यहाँ से सरफेस से ए डिस्टेंस पर है। तो पी वन और पी टू पर बेसिकली हमें वैल्यू निकालना है यार, इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालना पी वन और पी टू पे। तो देखो यार सिंपल है, बहुत सिंपल कर चुके हो। तो ये जो पॉइंट पी वन है, तो फॉर पॉइंट, पॉइंट पी वन, तो पी वन पर देखोगे जो फील्ड होगा, जो नेट फील्ड होगा वो तो field due to solid sphere की वजह होगा, field due to, due to sphere, solid sphere plus field due to shell, तो सेल की वजह से भी फील्ड होगा, लेकिन सेल के इनसाइड है तो जीरो हो जाएगा। भाई कोई सेल है उसके अंदर जो फील्ड है वो जीरो होता है, तो फील्ड ड्यू टू एस्पीयर का बच जाएगा यार, क्योंकि ये जो पॉइंट पी है वो सेल के अंदर है, ठीक है। कहीं अगर कोई सेल है तो उसके अंदर जो फील्ड होती है, ये सेल है तो उसके अंदर जो फील्ड होती है वो जीरो होती है। भाई बोर मत होना, बार बार एक, एक ही बती-, बात। तो सॉलिड एस्पीयर का जो फील्ड होती है वो क्या होती है, अभी पॉइंट पी दूर है तो सॉलिड एस्पीयर पॉइंट मास की तरह बिहेव करेगा, तो point mass G mass of the body और डिवाइडेड बाई डिस्टेंस आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये वाली, तो मास तो दिया हुआ है कैपिटल एम सॉलिड स्फीयर का, लेकिन आर निकालना पड़ेगा। आर क्या होता है, सेंटर से डिस्टेंस होता है, तो सेंटर से ये डिस्टेंस, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो ये डिस्टेंस ए हो जाएगा भाई, ठीक है। तो ये पूरा डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो ये पूरा डिस्टेंस आ जाएगा थ्री ए, ठीक है। क्यों, क्योंकि ये पूरा का पूरा कितना था, ये वाला डिस्टेंस कितना था पूरा बोलो, तो ये डिस्टेंस था फोर ए, और फोर ए में से ये वाला ए निकाल दोगे, ये वाला ए, तो थ्री ए ही तो बचेगा। तो फाइनली जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा एट पॉइंट फर्स्ट पॉइंट पे वो आ जाएगा G mass of the solid sphere और डिस्टेंस थ्री ए का स्क्वायर। तो फाइनली जो इसका solution बना वो बना जी एम ओवर नाइन ए का square. This is the final expression of this problem of the part first. तो पार्ट फर्स्ट तो सॉल्व हो गया।
थ्री ए, यहाँ से पॉइंट पी जो है वो बेसिकली हमारा थ्री ए पर एग्जिस्ट कर रहा पॉइंट पी। तो थ्री ए नहीं, ये थ्री ए हो गया और ये बेसिकली थ्री ए नहीं होगा, ये फोर ए हो जाएगा। तो ये बेसिकली जो है, तो ये यहाँ पर ए फोर ए हो जाएगा ना, तो ये आ जाएगा सिक्सटीन ए का स्क्वायर। तो सिक्सटीन ये, अरे भाई ये यहाँ से ये वाली डिस्टेंस फोर ए हो जाएगी, फोर ए, ठीक है, सेंटर से। तो चलो यहाँ पर तुम देखोगे पी टू, अब पी टू कहाँ है, पी टू सेल से थोड़ा सा बाहर है, तो पी टू पर ये वाला डिस्टेंस निकालो, पी टू पर दोनों का फील्ड बनेगा, तो यहाँ से ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, तो सेल के सॉलिड के सेंटर से फाइव ए हो जाएगा, तो सॉलिड के सेंटर से ये वाला डिस्टेंस फाइव ए हो जाएगा। लेकिन इस वाले सेंटर से जो सेल है, सेल के सेंटर से ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो सेल के सेंटर से ये जो डिस्टेंस आ जाएगा, तो ये यहाँ से आ, सेल के सेंटर से फाइव ए हो जाएगा और यहाँ से सॉलिड के सेंटर से सिक्स ए हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सिक्स ए सॉलिड के सेंटर से फाइव ए इसके सेंटर से, मतलब सेल के सेंटर से। तो अब दोनों का फील्ड बनेगा, तो यहाँ पर जो नेट फील्ड होगा, फील्ड ड्यू टू सॉलिड, हाँ field due to solid plus field due to sphere, तो इन दोनों की एसपी की वजह से होगा, और दोनों पॉइंट मास की तरह बिहेव करें तो जी एम और सॉलिड, सॉलिड का डिस्टेंस कितना है, सॉलिड के सेंटर से सिक्स ए का स्क्वायर है प्लस जी एम और इसके डिस्टेंस से फाइव ए का स्क्वायर है, तो कुल मिला के G M is equal to thirty six A square plus G M is equal to twenty five A square. अब इसको जब तुम सॉल्व करोगे तो नेट जो फील्ड आ जाएगा पॉइंट पे वो आ जाएगा जी एम, जी एम की वैल्यू वो sixty one upon sixty one upon nine hundred A का स्क्वायर, तो नाइन हंड्रेड ए का square. This is the final solution of this problem. तो कुछ नहीं था इसमें, बेसिकली डिस्टेंस निकाल को आपको पॉइंट मास का फार्मूला यूज कर देना है।